Hello friends, welcome to the chef. तो फ्रेंड्स चलिए आज हम लेकर आए हैं आपके लिए कीमा मसालेदार और मटर की रेसिपी। जी हाँ फ्रेंड्स, मसालेदार कीमा किस तरह से इजी बन के तैयार हुआ है देख लेते हैं हम। यहाँ पे यहाँ पे हमने कीमा लिया है, मटर और टमाटर लिए हैं। तो कीमा हमने यहाँ पे एक किलो लिया है और एक किलो कीमा हमने अच्छे से धो के वॉश कर लेंगे। और ये मटर है एक कप जिसे हमने फ्री फ्रीज़ किए लिए थे। और यहाँ पे हमने पांच टमाटर लेंगे बड़े साइज़ के। तो कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं हमने, एक टीस्पून ज़ीरा है, दालचीनी के कुछ टुकड़े हैं, तीन चार लौंग, दो हरी इलायची, दो बड़ी इलायची, एक टीस्पून काली मिर्चें। तो यहाँ पे हमने एक पाव तेल कुकर में गरम कर लिया है और खड़े गरम मसाले हम सबसे पहले तेल में डाल देंगे और खड़े गरम मसाले डालते ही हम इसमें कीमा डाल देंगे। और कीमा जैसे ही हमारा डल जाएगा तेल में तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे हमने अब कीमे को अच्छे से मिक्स करते हुए चलाते रहना है ताकि नीचे से गर्म कुकर है तो हमारा कीमा चिपके नहीं। बस कीमा जैसे ही डलता है तेल में तो कीमा भी अपना पानी छोड़ने लगता है। तो साथ में हम इसके नमक भी डाल देंगे और क्वार्टर टीस्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे और कीमा अपना पानी छोड़ेगा, थोड़ा इसे हमें सुखाना है। बस इसको हम अब स्पीड रख लेंगे गैस की, हम पानी सुखा लेंगे और साथ में हम इसके डाल देंगे एक बड़ा चम्मच हमने लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है और लहसुन अदरक को भी मिक्स कर लेंगे हम। और हमने दो मीडियम प्याज ली थी जिसका हमने पेस्ट बना लिया है, तो उसको भी हम इसी में डाल देंगे क्योंकि आज हमारा मसालेदार कीमा है तो इसलिए हम थोड़े बहुत मसाले लेंगे इसमें। तो बस हमारे ये सब इतने मसाले मिल चुके हैं तो हम बाकी के भी ऐड कर लेते हैं। One teaspoon coriander powder, one teaspoon red मिर्च पाउडर और इन मसालों को भी हम अच्छे से कीमे में मिक्स कर लेंगे। तो ये सभी हमारे मसाले मिक्स हो चुके हैं और पानी भी जो कीमे में था वो सूख चुका है। तो अब हम एक्स्ट्रा अलग से पानी डालेंगे एक कप के करीब और अब हम कीमा गलाएंगे, इसलिए हमने इसमें पानी डाला है और जो कीमे का पानी था वो हमने सुखा लिया था। अब हम कुकर का ढक्कन लगा देंगे और कीमा गलने तक हम इसे गलाएंगे या फिर एक सीटी दिला के हम दस मिनट मंदी गैस पे रखेंगे, सिम गैस पे, और इसके बाद हम खोल लेंगे इसे। तो कुकर का ढक्कन खुल चुका है। तो देखिए आप, ये गला हुआ कीमा हमारा अच्छे से दिख रहा है तैयार। तो बस अब हम इस कीमे को देखिए हमारा बिल्कुल रेडी है। तो अब हम इसे अच्छे से भून लेंगे। इसे इसे थोड़ी देर हमें अच्छे से भून लेना है।
तो देखिए यहाँ पे भूनते हुए कीमे ने तेल छोड़ दिया है तो अब हम टमाटरों को डाल देंगे। टमाटर हमने काट लिए हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे हमारी ये क्लिप स्किप हो गई है तो हमने यहाँ टमाटरों के बाद मटर भी डाल दिए थे। तो मटर और टमाटर के गलने तक हमें कीमे को पकाना है। और मटर यहाँ पे आप कच्चे भी डाल सकते हैं, चाहें तो उबाल के भी डाल सकते हैं। अब मटर और टमाटर के गलने तक हम पकाएंगे और फिर हम अपने कीमे को अच्छे से भून लेंगे। तो ये कीमा अब हमारा अच्छे से भुन चुका है तो इसमें हम अपनी हरी मिर्च और हरा धनिया डालेंगे। तो यहाँ पे हमने कुछ मोटी और कुछ पतली हरी मिर्चें ली हैं। यहाँ पे हमारी फ्रेश हरी मिर्चें हैं तो हमने इन्हें मई डठल के ही ले लिया है। और साथ में हम थोड़ा सा हरा धनिया भी डाल देंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लास्ट में तो हमारा बन के तैयार हो चुका है कीमा। तो हमने फ्लेवर के लिए इसमें थोड़ा सा हाफ टी स्पून पिसा हुआ गरम मसाला भी डाला है। बस ये कीमा हमारा बन के तैयार है तो हमने इसको कर लेते हैं डिश आउट। तो फ्रेंड्स बताइए आप मुझे बहुत ही इजी तरीके से बनाया हुआ मसालेदार keema matar ki recipe आपको कैसी लगी। अगर फ्रेंड्स अगर आपको ये पसंद आती है तो आप इसे लाइक ज़रूर करिए और अपने फैमिली फ्रेंड के साथ एंजॉय कीजिए। और फ्रेंड्स इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और आप अपने चैनल THE CHEF को सब्सक्राइब भी कीजिए ताकि आपको आने वाली नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए। बाय।